सोनभद्र में मिला एक सौ चौहत्तर करोड़ वर्ष पुराना जीवाश्म। भूवैज्ञानिक ने कही बड़ी बात, बोले तब पृथ्वी पर नहीं था जीवन। दोस्तों उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में डाला नामक जगह पर एक बहुत ही पुराना जीवाश्म मिला है, जो करीब एक सौ चौहत्तर करोड़ वर्ष पुराना माना जाता है। भूवैज्ञानिक मुकुंद शर्मा ने बताया कि सोनभद्र जिले के डाला में सलख डाला के डाला में salkhan से भी पुराने जीवाश्म पाए गए हैं। वैसे तो सोनभद्र में पहले से ही जीवाश्म पाए जा चुके हैं, जो कि वो salkhan में पाया जाता है। salkhan के फासिल्स लगभग 160 करोड़ वर्ष पुराने हैं। वहीं जो अभी अभी पता चली है, डाला बाड़ी के डाला बाड़ी में मिले जीवाश्म के एक सौ चौहत्तर करोड़ वर्ष पुराने। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि फ़ोटो में, आप इमेज में देख सकते हैं कि यही है वो फासिल्स जो एक सौ चौहत्तर करोड़ वर्ष पुराना है, आप देख सकते हैं। उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले के डाला में तीन सदस्यीय वैज्ञानिकों की जी टीम डाला के बाड़ी स्थित पहले से हुए खनन क्षेत्र में शोध करने पहुंची थी। वैज्ञानिकों की टीम डाला में जीवाश्म होने की संभावनाओं की तलाश करने पहुंची थी। अब यहां लगभग एक सौ चौहत्तर करोड़ वर्ष पुराना जीवाश्म होने की बात सामने आई है। इसके पहले विश्व का सबसे पुराना और सबसे बड़ा जीवाश्म salkhan में मिल चुका है। और दोस्तों salkhan भी जो है ना सोनभद्र में ही पाया जाता है और डाला से आ, करीब 50 किलोमीटर की दूरी पर ही है। इसके बाद दूसरे नंबर पर अमेरिका का जीवाश्म माना जाता है, मतलब सबसे फर्स्ट नंबर पे इंडिया में है और इंडिया में वो भी उत्तर प्रदेश में है और उत्तर प्रदेश में सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट में salkhan में पाया जाता है। और सेकंड नंबर पे है अमेरिका में। देख लो आप यहाँ पर लिखा हुआ है कि इसके बाद दूसरे नंबर पर अमेरिका का जीवाश्म माना जाता है। एक सौ चौहत्तर करोड़ वर्ष पुराने जीवाश्म, ठीक है। तो भूवैज्ञानिक मुकुंद शर्मा जी ने बताया, तो मुकुंद शर्मा जी हैं वैज्ञानिक जिन्होंने खोज किया है कि डाला की बाड़ी स्थित पहाड़ियों में salkhan से भी पुराने जीवाश्म पाए गए हैं। salkhan के फासिल्स लगभग 160 करोड़ वर्ष पुराने हैं। वहीं डाला बाड़ी में मिले जीवाश्म दो मीटर की लेयर में लगभग एक सौ चौहत्तर करोड़ वर्ष पुराने हैं। इसके अलावा जिले में शोध के लिए नई टीम ने ग्राम पंचायत कोटा के कोटा खास, ओबरा, Chopan, salkhan से लगभग 45 पैकेट जांच के लिए लखनऊ भेजने की तैयारी हो गई है। दोस्तों इस तरह से आप देख सकते हैं ये न्यूज़ है आज की। बनाई जाएगी समिति। भूवैज्ञानिक मुकुंद शर्मा ने बताया कि यहाँ तीन प्रकार के लेयर पाए गए हैं जिसकी संरचनात्मक जांच की जा रही है। यह जीवाश्म उस समय के हैं जब पृथ्वी पर जीवन नहीं हुआ करता था, केवल वन ही वन पाए जाते थे। यहाँ आने के उद्देश्य उद्देश्य के बारे में बताते हुए उन्होंने कहा कि इस पर एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार होगी।
आओ। इसका अध्ययन करने के लिए ज़िले में जल्द ही भूवैज्ञानिकों की एक समिति बनाई जाएगी। समिति में अधिकारी वर्ग, वैज्ञानिक वर्ग और पत्रकार भी रहेंगे। समिति के लोग जगह जगह जाकर जांच करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये यहाँ पे फोटो है विश्व का अजूबा एवं हिंदुस्तान का अमूल्य धरोहर फासिल्स। और दोस्तों इस पे मैंने पहले ही ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है, आप वहाँ पे जाके देख सकते हो, सबसे लास्ट में मिलेगा सलखन के बारे में सब कुछ डिटेल में। और ये देख सकते हैं ये फासिल्स है सलखन में, जो कि विश्व का एक धरोहर है। देख, देख सकते हैं आप 150 करोड़ वर्ष पुराना है। और अभी अभी जो हमने बताया ये 170 करोड़ वर्ष पुराना है, ठीक है। कैमूर वन्य जीव प्रभाग मिर्जापुर प्रभागीय वनाधिकारी, तो ये आता है सलखन में, राबर्ट्सगंज के आसपास। दोस्तों यही थी आज की न्यूज़, ठीक है दोस्तों। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, नमस्कार।